हेलो स्टुडेंट वेलकम टू सीबी एसी फिजिक्स गिलोवनोमेटर से लेटिड एक और इंट्रेस्टिंग प्रॉलम बचो हमें गिलोवनोमेटर की रिजिस्टेंस दे रखी है इस प्रॉलम के अंदर 100 ओं और गिलोवनोमेटर में से करंट जो पास कर रहा है आईजी जिसको आपा कहते हैं वो है आईजी जिस पर ये फुल डिफलेक्शन शो करता है 1.0 मिली एंपिर कहता है इसको एमीटर में कनवर्ट किया रहा है एमीटर में कनवर्ट करने के लिए क्या करते हैं आपा एक बहुत स्मॉल रिजिस्टेंज जिसको शंट कहते है वो आपाने इसके पैरलल में लगाई अब जो पीछे सी प्रेंट आई जो की 1 एम्पिर आ रहा था उसके लिए इस अरेंजमेंट की गिलोवनोमेटर की रही रिजिस्टेंज क्या होगी मोस्टली प्रॉलम में वो शंट पूसता है कि शंट की वैल्यू कितनी चहिए होगी इसको इस रेंज का बनाने के लिए तो यहां थोड़ा साट्विस्ट दे दिया है इसने इसने एस ना पूचके इन दोनों की इफेक्टिव रिजिस्टेंस पूचके तो हमारे पास i दे रखा है 1 ampere तो formula क्या होता है v is equal to ir तो i जो पहले था जो parallel में voltage सेम होती है ig into g is equal to i यहां से करेंट कितना जा रहा है i minus ig into s तो यह step important है mostly books के इंदर s find out करने के लिए करता है आई यह बेले s find out तो करने ही पड़ेगी ig कितना दे रखा है 1 milli ampere कि गिलोवनोमेंटर की सेंस 100 ohm यह 1 minus 10 की पावर minus 3 into s तो s की value हमारे पास आगी solve करके 10 की पावर minus 1 यह 0.1 upon 1 क्योंकि 1 में इसे इतनी छोटी quantity जाएगी तो 0.009 भच जाएगी तो यह approximately उसने question में कहा है approximately the resistance of close to close to का मदलब approximately तो यह आई है shunt resistance अभी उसने कहा गिलोवनोमेटर की total resistance find out करो जो कि इससे भी कम आनी चाहिए परन्तो option में इससे नीचे कोई है यह नहीं होगी जब भी हम कोई चीज पैरले में resistance लगाते हैं total resistance जब देखते हैं तो 0.1 ohm से भी कम आनी चाहिए और लेकिन answer अपना 0.1 ohm ही आएगा यह देखते हैं जो इसने कहा है करने के लिए total resistance of the emitter वो होगी वन की दुनों parallel में 1 by g plus 1 by s g की value 100 और s की value है 0.1 0.1 को कह लिए सकते हैं decimal टाके उपर 10 आ जाएगा LCM 100 और इसकी 1 और इदर 100 की 10 से multiply 1000 यह आ जाएगा 1001 upon 100 यह क्या आया है 1 by r हमें क्या find out करना है r वो होगा 100 by 1001 approximately तो होगा वो 0.999 ऐसे आए 0.999 लेगिन इन में से फिर best 0.8 भी नहीं match करता है 0.09 approximately किसके को लोगा close to 0.1 ohm तो option A क्रेक्ट होगा तो बच्चो interesting problem थी गलती होने के थोड़े मुटे चांस है लेकिन अच्छी problem है एक number के लिए बहुत कुछ करवाते हैं भई थैंक्यू बच्चो चैनल सब्सक्राइब करें अच्चा मुटेड़े जखा हैं क्या है थोड़ेदे टी कि लिए चांस हूगा है ऑट बच्छी के लिए अच्चोगा यदिल्धेप अपस्चार्ट अवणे जए प्सक्राइब का उट रपधा करें अपस्चाराईब करेंगां दो प्सक्चा दोड़े पस्चार्ट अच्